हाई फ्रेंड्स वेलकम टो अवर चाइनल आएम श्रीपाद नाइक एंड यू आर वाचिंग इलेक्ट्रिकल अकेडमी तो देखो पिछले वाले एपिसोड में हमने इंडक्टन्स क्यालकुलेशन का पुरा पार्ट टू डिसकस किया था मतलब वहाँ हमने सबसे पहले हमने क्या किया था सिंगल फेट्स सिंगल कंडक्टर जब होगा तब इंडक्टन्स क्या होगा वो देखा और उसके बेसिस पर ही सारे आगे के कंशेप्ट्स हमने देखे बाद में हमने single phase two wire system देखा मतलब single phase two conductor system हमने देखा बाद में हमने group of conductor जब होंगे तब उनका असर एक conductor पर क्या पड़ता है inductance और flux linkage उसका क्या आता है वो हमने discuss किया अभी सारा inductance का calculation single phase में कैसे करते है वो आपको detail में अभी पता चल गया होगा तो अभी हम आगे मू करने से पहले मतलब three phase inductance हम लेंगे लेकिन उसके पहले आपको ये concept पता होनी चाहिए कि concept of GMD and GMR तो GMD और GMR में इस episode में पुरा discuss करने वाला हूँ और अभी आप कहेंगे कि single phase inductance के कुछ numericals आप करा दो तो उसके लिए आपको वरी करने की जरूरत नहीं है वो जो भी numericals होंगे वो हम एक साथ discuss करेंगे GMD, GMR पे फिर हम discuss करेंगे three phase inductance पे, capacitance पे सब कुछ हम numericals के आपको series देंगे ठीके? numericals की series हम आपको provide करेंगे सबसे पहले यह सारे concepts आपको मैं सिखा देता हूँ और बाद में फिर मैं आपको numerical series provide करूँगा ठीके? तो अभी देखो concept of GMD and GMR अभी हम discuss करने वाले ठीके? तो देखो यह GMD क्या है? यह geometric mean distance तो geometric mean distance की जो concept है वो bundle conductor से आई है मतलब जो आप bundle करते हो, conductor bundling आप करते हो तो वो 220 kV का जो voltage होता है उसके आगे आपको bundling करने पड़ती है मतलब 220 kV high voltage line में आपको bundling of conductor यूज़ करने पड़ते है तो देखो हमने types of conductor जब discuss किया था उसकी एक summary में आपको दे देता हूँ फिर आपको bundle conductor अच्छे से समझ में आ जाएगा कि यहां हमने केसे क्यूँ वो use किया है उसका main purpose क्या है देखो सबसे पहले हमने क्या देखा था solid conductor हमने देखा था solid conductor और एक होता है आपका hollow conductor ठीक है single conductor में आपके ये दो types आते है single conductor हमने सबसे पहले जब discuss किया था तब solid क्या होता है और hollow conductor क्या होता है वो मैंने आपको बताया था तो solid conductor में क्या होता है पूरा material भरा होता है और hollow conductor में आपका inside वाला जो material रहता है बीच वाला वो आपका hollow रहता है बाकी का ये material भरा पड़ा रहता है बराबर है यह हमने बताया था तो बाद में हमने आपको कहा था कि इसका external radius आपको जादा रखना पड़ता है मतलब इसका radius जादा होता है as compared to solid conductor और इसका radius और external solid conductor का radius आपका इससे जादा होने के कारण क्या होता है इसका radius जादा होता है तो electric field intensity inversely proportional to radius रहती है तो ये radius बढ़ जाने से ये electric field कम होती है और electric field कम होने के कारण आपका corona loss तो electric field पे ही depend करता है तो electric field अगर कम होती है तो आपका corona loss भी reduce करता है hollow conductor में लेकिन solid conductor में corona loss hollow conductor से आपको जादा मिलता है skin effect भी आपको hollow conductor से solid conductor में जादा मिलता है क्यूंकि hollow conductor में inside कोई material नहीं है तो inside कोई flux linkage नहीं है और inside कोई current भी नहीं है तो इसका skin effect और इसका corona loss solid conductor से थोड़ा कम रहता है लेकिन hollow conductor आप सिर्फ bus bars जो रहते हैं तो bus bars में आप hollow conductor का use करत करते हो बाकि आप सॉलिड कंड़क्टर ही प्रिफर करते हो ठीके लेकिन जैसे जैसे आपका वोल्टेज बढ़ते जाता है तब यह जो आपके कोरोना लॉस और आपका स्कीन इफेक्ट वह जादा डॉमिनेटिंग हो जाते आपके लिए तो एड़ टाइम आपको क्या करना प में मैंने लंबा डिसकस किया था उसकी लिंक भी मैं नीचे डाल दूंगा इस डिस्क्रिप्शन में आप देख लेना अगर आपने देखा नहीं होगा तो तभी आपके कंसेप्ट और क्लियर होंगे तो आल अलुमिनियम कंड़क्टर और अलुमिनियम अलॉय कंड़क्टर ये स्ट्रैंडेड कंड़क्टर रहते स्ट्रैंडेड कंड़क्टर मतलब नंबर आप ऐसे चोटे चोटे कंड़क्टर अगर आप बंच करते हो तो ऐसे बंच आप कंड़क्टर करके जो आपका एक कंड़क्टर ओर बनता है तो उसको मतलब बंचिंग आप क्रियेट करते ह तो उसको आप stranded conductor कहते हो और उसमें aluminium आप preferred करते हो या तो फिर alloy of aluminium आप preferred करते हो तो इसका आसर क्या पढ़ता है इसका आसर पढ़ता है कि skin effect आपका जो है वो आपका reduce हो जाता है क्योंकि हर conductor हर एक छोटे छोटे conductor हमने use किये तो सारे conductor के outer side में आपका current तो distribute होगा ही जादा current तो फिर overall आपको current मिलेगा उस conductor पर on an average आपको current अच्छे से distributed मिलेगा तो इसका skin effect as compared to solid conductor और hollow conductor कम हो जाता है क्योंकि यहाँ आपका uniform current का distribution हो रहा है बराबरे मतलब uniformly distribute हो रहा है तो skin effect आपका reduce हुआ अगर corona loss के comparison में अगर देखे single conductor के comparison में तो single conductor के comparison में इसकी electric field कम होती है और इसका corona loss भी कम होता है ठीके लेकिन इसका एक disadvantage हमने देखा ताकि इसकी tensile strength आपकी कम रहती है तो tensile strength अगर कम होती है तो आपने देखा वगा tower का structure, tower के structure में ऐसे conductors आपने रखे है तो यहाँ आपको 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 स्याग मिलता है मतलब यह conductor ऐसे जुख जाते है ground की तरफ ऐसा स्याग आपको मिलता है अगर इसकी tensile strength कम होगी तो तो tensile strength कम होने के कारण आपका यह स्याग increase हो जाता है और यह स्याग ऐसा आपके लिए beneficial नहीं है स्याग increase नहीं होना चाहिए ज़्यादा स्याग आना नहीं चाहिए तो फिर आपको इसलिए क्या करना पड़ता यह tensile strength बढ़ानी पड़ती है इसलिए हमने देखा था ACSR conductor हम यूज करते यह भी एक composite stranded conductor का type रहता है composite stranded conductor का type ACSR हमने discuss किया था तो ACSR में हमने क्या किया था ऐसे ही bunching करते हैं conductor की लेकिन यह जो बीच वाला conductor रहता है बीच वाला तो वो conductor में यह बीच वाला जो material है तो बीच वाला conductor आप steel का बनाते हो मतलब steel material आप यहाँ prefer करते हो बाकी का aluminium रहता है तो यह steel आप अंदर prefer करने की वज़े से क्या होता है आपका जो स्याग वो कम हो जाता है क्योंकि tensile strength यहाँ थोड़ी बढ़ जाती है standard conductor के हिसाब से देखा तो और Corona loss यहाँ भी आपका कम होता है लेकिन Corona loss तो कम होता है सिंगल conductor के respect में आपको Corona loss कम होता है लेकिन overall अगर यहाँ आप देखे तो यहाँ आपको यह conductor जैसे आप ऐसे distribute कर रहे है तो यह ऐसे uniform distribution आपको नहीं मिल रहा है मतलब uniformity ऐसी maintain नहीं रह रही है आप देख रहे है या बराबरे तो अगर उसके हिसाब से देखा तो थोड़े फार ages तो यहाँ फॉर्म हो गई और जहाँ ages फॉर्म होते वहाँ electric field जादा रहती है यह मैंने सबसे पहले ही आपको सिखाया था तो ages यहाँ फॉर्म हुए है त तो electric field यहाँ बढ़ेगी तो अगर single conductor के इसाब से इसकी electric field कम रहेगी लेकिन फिर वी electric field तो यहाँ रहेगी ही थोड़ी फार तो रहेगी मतलब single के single से तो कम रहेगी लेकिन corona loss आएगा ही क्योंकि electric field है ही जादा ही है वो लेकिन इसके comparison में कम थी तो अगर corona loss आपको यहाँ भी मिल रहा है तो corona loss आपके लिए disadvantage नहीं से आपको पताए तो यह Corona loss आपको minimize करना है तो Corona loss को minimize करने के लिए ही हमारा main motto है कि हम bundle conductor की तरफ आगे बढ़ें मतलब जैसे जैसे आपका voltage बढ़ जाता है तो वह आपके लिए dominating हो जाता है तो corona loss को reduce करना है तो corona loss को reduce करने के लिए high voltage जो आपके line रहते 220 kv और 220 kv के above वाले high voltage line जो रहते transmission lines वहाँ हम जादा तर bundle conductor ही prefer करते bundle conductor से हमारा फाइदा आमें यही मिलता है कि corona loss वहाँ कम हो जाता है बहुत कम हो जाता है ठीके तो bundling of conductor केसे करते तो देखो सबसे पहले हमने single conductor discuss किया inductance के calculation में आपने देखा होगा part 1 में आपने देखा होगा कि single conductor हमने use किया था और पूरा एक solid conductor हमने use किया था derivation के लिए और हमने वहाँ first derivation क्या किया single phase single conductor के लिए किया था मतलब दूसरा भी एक conductor होता है जहाँ से current वापस आएगा अगर यहाँ से जाएगा तो यहाँ से वापस भी तो आएगा तो वो दूसरा conductor हमने consider नहीं किया था infinite distance पे है ऐसा हमने वो assume किया था तो सिर्फ एक conductor हमने consider किया वहाँ से current एंटर कर रहा था और वो single solid conductor हमने consider किया था मतलब एक phase के लिए हमने एक ही conductor लिया था अभी यहाँ भी अगर हमें single phase system की बात करूँ bundle conductor में तो single phase system के लिए ही यहाँ एक phase के लिए हम एक से जज़ादा अगर conductor यूज करते एक phase के लिए एक से जादा conductor दो तीन चार पाच आप जैसे आपके according आप यूज़ कर सकते तो यहां दो conductor मेंने एक ही फेज के लिए यहां इस्तमाल किया तो दो conductor एक phase के लिए मैं इस्तमाल कर रहा हूं तो मुझको यहाँ फाइदा क्या मिल रहा है देखो यह एक ही फेज ये इसे मैं कहता हूँ फेज और एक न्यूट्रल आपका रहता है आपको पता है signal फेज में क्या होता है फेज और न्यूट्रल रहता है अगर इसके इसाब से देखे तो face conductor में मैंने inside 2 solid conductor रखे है और neutral के लिए भी फिर अगर मैंने face के लिए 2 conductor तो neutral के लिए भी 2 ही लूँगा single face की बात कर रहा हूँ इसलिए single face में face और neutral होता है आपको पता है तो हम फिलाल single face पे चल रहे हैं इसलिए मैं single face के इसाब से आपको यह सिखा रहा हूँ बराबर 3 phase में जाएंगे हम आगे लेकिन आपको यह concept clear होना जरूरी है तो देखो यहाँ दो conductor मैंने लिए एक ही phase के लिए तो neutral के लिए भी मुझे दो conductor लेने पड़ेंगे अगर दो conductor में से current enter कर रहा है तो दो conductor में से बाहर भी तो current आएगा जितना current जाएगा उतना बाहर भी तो आएगा तो यहाँ neutral आप जो रख रहे तो neutral के लिए भी मुझे दो conductor का इस्तमाल करना पड़ेगा बराबरे तो आप कहेंगे कि आपने ऐसा क्यों किया तो देखो हमारा main motor क्या था हमने देखा था composite standard conductor अभी हमने जो revise किया उसमें हमने देखा कि Corona loss तो हे ही वो तो हमें minimize करना है वो minimize हुआ है solid conductor जो हमने single use किया उससे वो minimize हुआ है ACSR में लेकिन पूरा तो minimize नहीं हुआ है हमें और minimize करना है Corona loss को क्योंकि Corona loss के effects बहुत ही dominating रहते है Corona loss minimize करना ही पड़ता है Corona loss और skin effect minimize करना हमारा main motto है ठीक है तो हमें वो minimize करना है तो हमारा main aim क्या है bundle conductor use करने का main aim क्या है to minimize Corona loss to minimize Corona loss तो Corona loss आपको minimize करना है पता है तो Corona loss minimize अगर आपको करना है तो Corona loss किस पर डिपेंड रहता है ये भी आपको पता होना चाहिए तो कोरोना लास प्रपोर्शनल होता है इलेक्ट्रिक फिल्ड के इलेक्ट्रिक फिल्ड अगर जादा होगी तो कोरोना लास जादा होगा ये कम होगी तो कोरोना लास कम होगा बराबरे और electric field जो होती है वो inversely proportional to radius रहती है तो ये radius अगर मैं बढ़ा दू किसी conductor का radius अगर मैं increase कर दू तो मेरी electric field आपकी कम होगी तो electric field मेरी कम होगी कब होगी जब ये effective radius में बढ़ाऊंगा effective radius मतलब काम का radius जो conductor के आजू बाजू में flux link करने में आपको काम में आने वाला है वो radius बढ़ाबरे तो effective radius इसलिए मैंने इसे कहा काम का है हमारे बढ़ाबरे तो effective radius में increase अगर करूंगा तो मेरी electric field कम होगी तो electric field अगर मेरी अभी कम होगी तो मेरा corona loss भी तो कम होगा तो corona loss कम करने के लिए हमें ये करना है ये क्या है effective radius जो है effective radius मुझे increase करना है और effective radius increase करने के लिए मैं क्या यूज़ करूंगा bundling of conductor यूज़ करूंगा bundling of conductor तो effective radius increase हो रही है क्या है यहाँ देखो जो मैंने आपको बताया कि bundle conductor पूंडूटर आप यूस करते हैं, number of solid conductors आप रखते हैं, number of solid conductors आप रखते हैं ,or एक phase के लिए उतने conductors आप रखते Тरहmente मतलब एक single conductor आप लेते नहीं है, number of single conductors आप लेते हैं और उनकान का एक phase बनाते हैं , demands इसा आप कर रहे है मतलब number of conductors हो जाने की कारण क्या हो रहा है यह radius आपका increase हो रहा है overall radius देखो आभी increase हो रहा है कि नहीं overall radius आपका increase हो रहा है effective radius हम इसे कहते वो increase हो रहा है और effective radius increase होने के कारण आपका क्या हो रहा है electric field कम हो रहा है और electric field कम होने के कारण आपका corona loss भी कम हो रह करना कंपलसरी है कोरोना लौस मिनिमाइज करने के लिए तो अभी देखो अभी मैंने क्या किया आपको यह concept मुझे अभी एक्सप्रेंग करने है कि GMD और GMR क्या है तो अभी इसके हिसाब से ही यह concept आपकी आती है इसलिए मैंने वहाँ यह सब कुछ आपको बताया आप कहेंग दिया था GMD GMR वो explain करो अच्छे से तो वो explain करने के लिए यह भी तो पता होना चाहिए इसलिए सबसे पहले मैंने पूरा concept चोले आपको वो बताया short में मैंने लिया था वो लेकिन फिर से एक बार बता दिया ठीक है अभी आपको कोई परेशानी नहीं होने वाली है तो GMD GMR अभी हम शूरू करने जा रहे तो अभी देखो अभी मैंने क्या किया अभी हम बात कर रहे single phase two conductor के लिए मैं अभी बात करने वाला हूँ तो अभी ये single phase two conductors में ले रहा हूँ बराबरे single phase system में दो ही conductor होते हैं एक phase वाला होता है एक neutral वाला होता है तो phase में मैं number of conductors यहां लूँगा बराबरे तो सबसे पहले मैं आँ heading दे रहाऊ सबसे पहले मैं heading दे रहाऊ single phase two conductor bundle system मतलब एक phase में मैं दो conductor यूज़ कर रहाऊ इसलिए single phase two conductor bundle system अभी इसका impact क्या होगा अभी देखो जब आप single conductor यूज़ करते थे तब एक ही conductor था एक phase में तो उससे ही current पुरा गुजरता था आए current गुजरता था और बाहर भी आने के लिए एक ही conductor आप रखते थे तो उससे आपका आए current बाहर आता था बराबरे ये तो आपको पता ही होगा तो अभी ये तो consider ही मत करो आप neutral अभी हमारे पास मतलब neutral infinite distance पे ऐसा आप consider करो फिलाल के लिए क्योंकि आपको एक phase से ही में अभी सबसे पहले explain करता हूँ अभी वो आपको पता चलेगा तो बाद में फिर हम सारा discuss कर लेंगे तो देखो अभी मैं क्या कर रहा हूँ अभी मैं कर रहा हूँ कि दो conductor में ले रहा हूँ single conductor दो single conductor मेंने लिए और ये एक phase के लिए लिए मतलब ये इतना मेरा एक phase है ठीक है इतना एक phase है single phase system में एक phase होता है एक neutral होता है तो वो इतना मेरा phase है अभी दो conductor मेंने लिए inside दो single conductor तो इसका radius मानलो r है और इसका radius भी मानलो r है दोनों का radius सेम है ऐसा आप assume करो ठीक है मानलो तो अभी दोनों का radius सेम है और दोनों conductor के बीच का distance center to center ही हम हमेशा distance measure करते है ये हमेशा ध्यान में रखो तो दो conductor के बीच का distance है D, ऐसा आप मान लो, ठीके, तो दोनों के बीच का distance है D, और दोनों का radius है R, ठीके, दो conductor मैंने एक face के लिए use किये, अभी इस face से आपका I current जाने वाला है, और neutral से I current बाहर आने वाला है, तो neutral अभी हम consider कर ही नहीं रहे, हम सिर्फ इतना देख रहे हैं कि इस face से I current मेरा enter कर रहा है, तो इस face से I current एंटर कर रहा है, और मैंने अभी दो conductor use किये, तो यहाँ से I by 2 जाएगा, और यहाँ से भी I by 2 जाएगा, बराबरे, I by 2 यहाँ से गया, I by 2 यहाँ से गया, आपको यह अच्छे से पता चल गया होगा, अभी तक तो, ठीके, तो आप जो formula यहाँ इस्तेमाल करते हो, मतलब अगर आपने यहाँ आपको कहा गया, कि इसका inductance निकालो, इस face का inductance निकालो, क्या आएगा, तो inductance अगर आपको बताया गया, तो inductance का formula single conductor के लिए, single face के लिए, सबसे पहला derivation, क्या आया था? mu naught mu r by 2 pi ln d by r' इतना आया था, आपको पता होगा, तो यहाँ क्या है, यहाँ हम क्या r' लेंगे, यहाँ क्या हम gmr लेंगे, नहीं, क्यूंकि r' सिर्फ single conductor के लिए हम लेते थे, single solid conductor जब होगा, तब r' लेते थे, और single hollow conductor जब था, तब हम क्या लेते थे, r लेते, बराबरे, तो अभी हमने दो single conductor use किये, single solid conductor एक ही phase के लिए, तो इसका radius और इसका radius तो अलग-अलग है, मतलब same radius है, लेकिन इसका अलग है, इसका अलग है radius, बराबरे, दोनों के radius है, तो दोनों के radius अगर आपको दिखाई दे रहे, तो यहाँ आपको उनका contribution तो देना पड़ेगा, यह एक phase, दोनों conductor से हमने बनाया है, तो दोनों conductor के बीच में, जो geometric mean distance होगा, वही आप हिसाब से, उसके हिसाब से ही आप consider करेंगे, तो यह r-जो था, जो आप जब single conductor use कर रहे थे, तब हम कह रहे थे इसे gmr, geometric mean radius हम उसे कह रहे थे, जब हमने single conductor use किया था, तब radius था r, तो r- लेते थे, gmr लेते, और gmr क्यू लेते, geometric mean radius वो भी मैंने आपको बताया था, बराबरे, लेकिन यहाँ हो क्या रहे, यहाँ हम geometric mean radius नहीं लेंगे, क्योंकि मतलब लेंगे, लेकिन इसका अलग होगा geometric mean radius, इसका geometric mean radius अलग होगा, और दोनों के बीच में भी तो कुछ ना क distance है, तो वो भी हमें consider करना पड़ेगा, तो यहाँ सिर्फ gmr लेके हमारा काम नहीं चलने वाला, यहाँ आपको on and average कितना distance आ रहा है, अपने ही phase में, अपने ही, मतलब यह दो conductor से आपका एक बना है bundle conductor, ऐसा आप assume कर रहे हैं, ऐसा ही है, तो ऐसा अगर है, तो उसके बीच वाले का, मतलब उसके बीच में जो आपका effective distance है, effective geometric mean distance वो निकालेंगे कैसे, वो हमें निकालना पड़ेगा, तो यहाँ अगर bundle conductor होता है, तो यहाँ r- नहीं आएगा, तो formula सिर्फ change क्या होगा, यहाँ आपका होगा, self gmd हम इसे कहेंगे, self gmd, self gmd मतलब self geometric mean distance, मतलब अप अपने आप में, अपना यह जो एक conductor बनाए इस दो conductor से, तो अपने आप में geometric mean distance क्या होगा, वो हमें निकालना पड़ेगा, इसका overall आपको geometric mean distance निकालना पड़ेगा, तो r-dash जो आप gmr लेते थे single conductor के लिए, अगर bundle conductor numerical आता है, bundle conductor पर, तो फिर at that time यहाँ आपको क्या लेन पड़ेगा, self gmd लेना पड़ेगा, ठीक है, तो self gmd आप यहाँ consider करेंगे, ठीक है, तो self gmd अगर आप यहाँ consider करेंगे, तो वो निकालेंगे के से, तो वो निकालने के लिए आपका formula क्या है, वो मैं आभी आपको बताता हूँ, तो अभी आपको निकालना पड़ेगा, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे डिस्टन्स अभी देखो यहाँ दो कंडक्टर में ने एक फेस के लिए यूज किये तो यह इसको में बोलता हूँ कंडक्टर 1 इसको में बोलता हूँ कंडक्टर 2 ठीक है तो आप सब कुछ देखेंगे कि डिस्टन्स अभ कंडक्टर 1 विट इटसेल्फ कंडक्टर 1 का खुद का अपने हिसाब से डिस्टन्स क्या है क्या है आर ड्याश है आप यहां आर ड्याश of conductor 1 with respect to 2 भी लेना पड़ेगा क्योंकि overall हमें distance निकालना है तो वो भी लेना पड़ेगा तो distance of conductor 1 with respect to conductor 2 क्या है इसका first का with respect to 2 क्या distance से D distance आपको दिखाई दे रहा है तो D मेंने लिया फिर आपको इसके बारे में भी सोचना पड़ेगा क्योंकि इस phase में ये भी तो आ रहा है तो इसका distance अपने खुद के respect में आपको देखना पड़ेगा वो क्या होगा distance of conductor 2 with respect to itself क्या होगा उसका radius और जो हम r- लेंगे gmr लेंगे और distance of conductor 2 with respect to अभी conductor 1 भी तो आपको लेना पड़ेगा तो with respect to conductor 1 उसका distance क्या होगा r- sorry d होगा बराबर इसके बीच में इसका इसके respect में distance कितना है center to center distance d है बराबर तो अभी ये सारे distance हमने लिए उसका geometric mean हमें लेना पड़ेगा geometric mean distance हमें निकालना है तो उनका geometric mean क्या आएगा उनका geometric mean लेने के लिए आपको करना क्या है ये सारे distance आपको multiply करने r- into d multiply by r- into d और raise to क्या करना है 1 by कितने distance आपने लिए है कितने distance लिए 4 distance तो 1 by 4 आपको करना है तो r- into d into r- into d raise to 1 by उतने distance ठीक है जितने distance आपने लिए तो अभी इसको आप कैसे लिख सकते इसको में यहां लिख लाओ ठीक है यहां में लिख रहाओ r- into d क्या है ये r- into d into r- into d ये हमारा self gmd है क्या है self gmd तो ये self gmd आप ये ऐसे भी तो सकते हैं ये raise to 1 by 4 था बराबर है तो इसको कैसे लिखेंगे r- into d का square raise to 1 by 4 क्योंकि देखो ये same है यहां r- into d ये यहां r- into d ये तो r- into r- into d का square raise to 1 by 4 तो 2 into 1 by 4 मतलब 1 by 2 तो आपको क्या मिला r- into d ये square इसके लिए है r- into d का whole square है ठीक है तो r- into d 2 into 1 by 4 1 by 2 आपको मिला मतलब under root r- into d आपको मिला बराबर है तो under root r- into d ये आपका self gmd आया वहां से आप r- calculate करेंगे जो होगा 0.7788 times of r r आपको दिया होगा numerical में और ये distance d भी आपको दिया होगा वो put up करके आप value निकालेंगे तो ये ऐसे आप self gmd find out करते अगर आपने तीन conductor लिए होते हैं तो उसके हिसाब से इसका इसके साथ distance इसका इसके साथ फिर अपना उनका distance ऐसा लेंगे तो अभी यहाँ two conductors थे तो चार distance आपको मिले बराबर है two conductors थे तो चार distance मिले मतलब उसका square मिला अगर तीन conductor होते तो नो distance आपको मिलते नाइन distance मिलते चार conductor बंडल करते तो 16 distance आपको मिलते तो ऐसे आपको दिया होगा numerical में ज्यादा तर दो ही conductor वो देते हैं ठीके या तो फिर तीन देते बंडल conductor self gmd निकालने के लिए ज्यादा तर नहीं देते ठीके मतलब ज्यादा conductors वो आपको नहीं देंगे तो self gmd आप ऐसे निकालेंगे और उसकी value is denominator में आप put करेंगे ठीके तो self gmd क्या है self gmd भी एक gmr ही है लेकिन पूरे overall का हमें खुद का distance निकालना है geometric mean distance इसके लिए हमें ये सब गुच करना पड़ा ऐसा distance major करना पड़ा 1 का 2 के साथ 1 का खुद के साथ फिर 2 का खुद के साथ और 2 का 1 के साथ ऐसे लिया और उसका geometric mean हमने किया तो हमें self gmd मिला अभी देखो ये तो आपको पता चल गया कि self gmd आप कैसे निकालेंगे बराबरे तो अभी आपको ये भी मैं बताता हूँ कि आप mutual gmd कैसे निकालेंग ठीक है तो mutual gmd कैसे निकालेंगे वो भी मैं आपको बताता हूँ तो mutual gmd के लिए आपको पता है self gmd निकालना है तो सिर्फ अपने अपने फेज में आपने distance measure किया अपने आप में क्या आ रहा है बराबरे अभी mutual लेना है तो उसके सामने एक और conductor होगा कुछ distance पे आपको पता है तो उसके सामने भी तो conductor होगा यहां से दो से current जा रहा है i by 2 i by 2 तो यहां भी दो conductor होगे neutral के लिए वहां से current बाहर आएगा i by 2 i by 2 तो अभी हम वो भी consider करेंगे mutual gmd निकालने के लिए ठीक है तो वो मैं consider करता हूँ और उसका भी एक conductor ऐसा आपका bundle हुआ है बराबर तो यह क्या है आपका यह पूरा neutral है neutral ठीक है single phase में phase और neutral दो ही तो होते हैं आपके conductor आपको पता है तो यहां से i by 2 बाहर आया यहां से भी i by 2 बाहर आया इसका भी radius मानलो r है इसका भी मानलो r है और दोनों के बीच में center to center distance क्या है d है ऐसा आप मानलो यह है conductor 3 और यह है conductor 4 यह 1 2 और यह 3 4 है अभी हमें क्या करना है inductance का formula single conductor के लिए क्या था एक बार मैं फिर से लिखता हूँ mu 0 mu r by 2 pi ln d by r यह था आपको पता है बराबरे तो वहां आप क्या करते थे second के साथ आप distance मेजर करके वो distance आप यहां लिखते थे बराबरे second अगर कोई conductor आपको दिया होता तो वो आप लिखेंगे बराबरे distance के हिसाब से तो यहां भी आपको ऐसा ही करना है यहां आपको क्या करना है यहां आपने r dash जो निकाला तो वो तो geometric mean distance आपको यहां लिखालना पड़ा तो यहां हमने कहा कि यह self gmd हम निकाल रहे तो bundling of conductor में r dash replace हुआ self gmd से और self gmd मतलब अपने आप में कितना distance आ रहा है वो कैसे निकालते तो वो आभी हमने निकाला अभी यह जो है distance d यह दोनों के बीच का effective distance आपको निकालना पड़ेगा यह conductor और यह conductor दोनों के बीच का effective कुछ distance भी तो होगा तो वो distance single conductor अगर दो ह होते यहां तो simply जितना होता उतना आप यहां लिख ले थे लेकिन अभी यहां भी दो conductor है यहां भी दो conductor है तो उनके बीच में mutual distance कुछ ना कुछ होगा geometric mean distance mutual geometric mean distance हम इसे कहेंगे मतलब इसका इसके साथ अलग distance होगा इसका इसके साथ अलग होगा इसका इसके साथ अलग इसका इसके साथ अलग तो उनका भी तो आपको geometric mean करना पड़ेगा तो वो होगा आपका mutual gmd वो क्या होगा आपका mutual geometric mean distance जो आप यहाँ numerator पर लिखेंगे तो आपका formula bundling of conductor में लिए conductor के लिए कैसे change होगा bundling of conductor के लिए आपका formula यहाँ mutual gmd आएगा यहाँ self gmd आएगा बरबरे तो inductance का formula single phase two conductor के लिए क्या था single phase two wire के लिए formula था mu zero mu r by pi ln d by r dash अगर आपका radius दोनों का same होता है दो conductor का तो आपने second derivation में वो देखा होगा पिछले वाले पार्ट में तो यहाँ क्या होगा mu zero mu r by pi ln mutual gmd by self gmd ठीक है तो अभी mutual gmd इनका case से आएगा तो वो भी तो आपको निकालना पड़ेगा तो अभी हम mutual gmd निकालते कि mutual gmd case से निकालते तो mutual gmd निकालना भी कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि आपको 1 का 3 के साथ distance दिया होगा already 1 का 4 के साथ दिया होगा फिर 2 का 3 के साथ दिया होगा numerical में 2 का 4 के साथ भी दिया होगा तो सारे distance आपको दिये होगे बराबरे सारे distance आपको वहाँ दिये होगे उसके हिसाब से ही आपको देखना पड़ेगा मतलब distance अभी अपने आप में distance आप नहीं निकालेंगे अभी phase में अपने आपका जो distance है geometric mean distance self वाला वो आपने निकाल लिया है अभी second जो आपके सामने आपको कोई bundle conductor दिखाई दे रहा है तो उसके इसाफ से आप geometric mean distance अभी सिर्फ निकालेंगे mutual में अपने आप फिर से निकालने की जरूरत लगी है नहीं तो आप गलत हो जाएंगे तो अभी 1 का 3 के साथ है तो d13 multiply by 1 का 4 के साथ क्या है d14 multiply by 2 का 3 के साथ d23 और 2 का ही 4 के साथ distance d24 जो आपको दिया होगा numerical में वो distance आप लखेंगे और raise to 1 by उतना distance मतलब यहाँ 1 by 4 आ जाएगा तो यह आपका हुआ mutual gmd तो mutual gmd calculate करने का तरीका भी ऐसा ही है लेकिन अपने आप में फिर मत calculate करो अपने आप में जो आप calculate करेंगे distance वो self gmd होगा वो आप पहले निकाल लेंगे बाद में फिर आप mutual gmd अब उसका इसके साथ ऐसे निकालेंगे distance के इसाब से बराबरे तो अभी आपको पूरा पता चल गया होगा कि inductance निकालना है तो mu 0 mu r by single phase 2 wire होगी तो mu 0 mu r by pi lnd by r' रहता है single conductor के लिए लेकिन bundle conductors अगर use किये होगे तो यहाँ आएगा आपका d replace होजाएगा mutual gmd से और r' replace होजाएगा self gmd से तो यह आपको conceptually पता होना चाहिए यह case से आया और उसकी value भी inductance की value भी henery per meter में ही होगी जैसे वहाँ थी यहाँ भी ऐसे होगी लेकिन यहाँ आपका difference इतना ही आया कि gmd आपको calculate करना पड़ेगा geometric mean distance आपको calculate करना पड़ेगा ठीके तो अभी यह single phase 2 conductor bundle system के लिए हमने लिखा अभी मैं क्या करता हूँ single phase 3 conductor bundle system के लिए लेता हूँ single phase 3 conductor bundle system एक बार वो भी हम ले लेते मतलब आपको पता चलेगा ठीके तो अभी मैं थोड़ा fast लेता हूँ अभी आपको पता चल गया है कि gmd gmr कैसे निकालते हैं ठीके तो अभी देखो 3 conductor bundle system में consider कर रहा हूँ तो 3 conductor bundle system के लिए यहां आपके 3 conductors में लेता हूँ 3 आपके solid conductors में लेता हूँ phase के लिए मतलब यह आपका इतना पूरा phase एक phase में आपके 3 conductors में लिए तो i current phase में enter करता है आपको पता है तो इसमें से i by 3 एंटर करेगा इसमें से i by 3 जाएगा और इसमें से भी i by 3 अंदर आपका एंटर करेगा बराबरे और इसको मैं मार्क करता हूँ conductor 1 ये conductor 2 और ये conductor 3 ठीके और यहां और तीन conductor होंगे neutral के लिए ठीके single face system है तो यहां neutral भी आएगा तो neutral conductor भी आपका bundle किया होगा मिलेगा आपको 3 conductor से 3 conductor से bundle किया हुआ neutral conductor भी मिलेगा ठीके तो neutral में i current बाहर आएगा यहां से आए गया तो यहां से i बाहर आया ठीके यहां से i by 3 यहां से i by 3 यहां से i by 3 एंटर किया तो यहां से भी i by 3 यहाँ से भी i by 3 यहाँ से भी i by 3 बाहर आएगा जितना एंटर किया उतना बाहर आएगा network थेरी kcl आपका valid होना चाहिए तो kcl यहाँ वेशा ही valid करेगा ठीक है तो अभी इसको मैं marking दे देता हूँ कि यह मेरा conductor 4 यह 5 और यह मेरा conductor 6 अभी 1 और 2 के बीच में distance हम मान लेते यहाँ distance से d 1 और 3 और 3 और तर्ड कंड़क्टर में भी distance से d और 3 का radius से r तीनों कंड़क्टर का radius से r equal radius से मान लो symmetrical configuration हम यहाँ है ऐसा मान लो अभी यहाँ भी देखो यहाँ भी आपका distance d है यहाँ भी distance d होगा यहाँ भी distance d होगा यहाँ तीनों कंड़क्टर का और तीनों का radius यहाँ भी r होगा तो अभी आप निकाल सकते तो निकालो self gmd क्या आएगा self gmd मतलब उसी अपने एक बंडल कंड़क्टर में अपने आप में जो distance आता है geometric mean distance उसे आप कहते है self gmd तो 1 का अपना खुद का कुछ distance होगा जो कि उसका radius होगा जो r' मेंने लिया multiply by 1 का 3 के साथ कुछ distance होगा जो है d multiply by 1 का 2 के साथ आपको कुछ distance मिल रहा है d ठीके तो 1 का 3 के साथ distance 1 का 2 के साथ distance d मुझे मिला multiply by अभी 2 के लिए देखते 2 का अपना कुछ distance होगा जो होगा उसका gmr geometric mean radius r' multiply by 2 का 3 conductor के respect में distance d है 2 का 1 conductor के respect में distance d है अभी 3 की अगर बात करें तो 3 के सामने आपका 1 conductor है और 2 conductor है और 3 का अपना कुछ radius होगा जो होगा r' और उसके 3 का 2 के respect में distance है d और 3 का 1 conductor के respect में distance है d तो अभी यह self gmd है तो race to कितना होगा कितने distance है total तीन conductors थे तो आपके 9 distance है तो 1 by 9 आपको यहाँ मिला बराबरे 9 distance है इसलिए 1 by उतना distance तो अभी आप लिख सकते r' into d into d तीन बार repeat हुआ तो उसका cube race to 1 by 9 बराबरे तो आप क्या लिख सकते इसे r' into d into d race to 1 by 3 mathematical आपको पता होगा ठीक है तो r' into d into d race to 1 by 3 आपको क्या मिला self gmd मिला तो self gmd फेस के लिए आपको मिला अभी neutral के लिए भी आपको self gmd निकालना पड़ेगा तो यहाँ उतना जितना distance हमने सारे conductor के बीच में है उतना ही यहाँ रखा है उतना ही radius इस conductor के लिए भी रखा है तो self gmd phase के लिए भी इतना आएगा neutral के लिए भी इतना ही आएगा तो यहाँ अगर मैंने लिखा self-GMD for phase तो यह phase conductor का self-GMD है neutral के लिए निकालेंगे तो यहाँ मैंने equal ही रखा है distance इसका भी वही रखा है यह भी दिये तो self-GMD self-GMD neutral के लिए मेरा क्या रहेगा यहाँ self-GMD मेरा neutral के लिए अभी हम mutual GMD निकालेंगे कि mutual GMD हमारा क्या होगा बरबरे तो mutual GMD मुझे निकालना है तो वो भी simple है आप निकाल सकते अपने आप भी आप निकाल सकते अभी आपको पता है ठीक है तो mutual GMD अभी आप निकालेंगे मतलब phase वाला जो बंडल कंड़क्टर है उसमें जितने कंड़क्टर है उनका neutral वाला बंडल कंड़क्टर में जितने कंड़क्टर है उनके respect में जो geometric mean distance आएगा उसे हम कहेंगे mutual GMD mutual geometric mean distance तो first conductor का 4 के साथ कुछ distance आएगा जो होगा D14, 1 का 6 के साथ भी आएगा D16 1 का 5 के साथ भी आएगा D15, multiply by 2 का 4 के साथ D24 2 का 5 के साथ D25, multiply by 2 का 6 के साथ D26, multiply by 3 का 4 के साथ D34, 3 का 5 के साथ D35, और D36, ठीके race to कितना आएगा कितने distance है टोटल आपके आपके पास 9 distance है तो race to 1 by 9 आएगा और ये जो distance होगा 1 का 4 के respect में, 1 का 5 ऐसा आपको दिया होगा numerical में आता है तो लेकिन numerical में mutual GMD अगर पुछा गया, तो सिर्फ वो 2 conductor वाले bundle system में ही पुछा जाएगा, single face 2 conductor bundle system के लिए, वो आपके लिए आसान होगा वहाँ आप trigonometer इंकाल के भी distance find out कर सकते हैं, अगर दिया नहीं होगा तो, ऐसा वो नहीं देंगे 3 conductor वाले bundle system में वो क्या देंगे आपको फार फार तर वो आपको दे सकते हैं कि self GMD निकालो, तो self GMD तो आप निकाल सकते हैं, ठीके, तो gate के according ये ऐसे ही पुछा जाएगा और university exam में भी जादा तर ऐसे ही पुछा जाता है, ठीके, तो self GMD और mutual GMD की concept अभी single face के two conductor, three conductor इस्तमाल करने के बाद भी सारा इस्तमाल हमने किया और आपको अच्छे से detail में अभी बता दिया है, ठीके, तो अभी अगर आपको पुछा गया, यहाँ आपका एक conductor था, और यहाँ था, उसमें तीन थे आपके, यहाँ face था, यहाँ आपका neutral conductor था, और उसमें तीन conductor की bundling की थी, तो यहाँ इसका face conductor का inductance कुछ आया, बराबरे वो क्या आया था, mu0 muR by 2π LN mutual GMD by self GMD mutual GMD by self GMD, बराबरे mutual GMD by self GMD, यह आया था, वैसे यह आपने neutral के लिए inductance निकालेंगे आप numerical में ठीके, तो वो भी ऐसा ही आएगा इतना ही, तो अभी आपको total inductance पूछा गया, तो आप क्या करेंगे वही आप इस्तमाल करेंगे अपना formula, total inductance और यह series में है single phase, यहाँ से करेंज जाएगा यहाँ से 12 आएगा, तो यहाँ जितना inductance है, उतना यहाँ भी होगा तो दोनों inductance आप add कर देंगे, L phase plus L neutral, तो आपको total inductance भी मिल जाएगा तो ऐसा concept अच्छे से आपको यह पता होना चाहिए कि केसे आया, क्यूँ आया, ठीक है तो अच्छे से detail में आपको अभी self GMD, mutual GMD GMR क्या होता है अच्छे से आपको पता चल गया होगा GMR क्या होता है, वो तो मैंने inductance calculation part 2 मतलब कल के part में ही पूरा discuss कर लिया था क्यूँ आया रहा है, आपका GMR क्यूँ आ रहा है यह मैंने आपको वहाँ ही बता दिया था अभी अगर मैं आपको single phase four conductor के लिए homework देता हूँ single phase four bundle conductor के लिए आप निकाल सकते है self GMD and self GMR ऐसे four conductor से उनके बीच में distance है D और सबका radius है आपका R, ठीक है, सबका radius से R, तो इसके लिए आपको क्या निकालना है self GMD निकालना है self GMD, ठीक है, सिर्फ self GMD निकालो इसके लिए, तो आपका answer क्या आएगा, वो मैं आपको बता देता हूँ वो आएगा, r' into d, into d, into root 2 d, raise to 1 by 4, अगर फिर भी आपको कोई doubt आता है, तो आप पूछ सकते comment में, यह आपके लिए home work है ठीक है, तो अच्छे से अभी आपको पता चल गया होगा, केसे करना है GMD, GMR केसे निकालना है ठीक है, तो अभी next वाला जो episode होगा, वहां हम three phase inductance की तरफ मोग करेंगे, इसके basis पर भी numerical में लूंगा, लूंगा नहीं ऐसी बात है ही नहीं, लेकिन three phase inductance हम खतम कर लेंगे पहले, फिर एक साथ हम numerical की series आपको provide करेंगे, ठीक है, तो मिलते आगले वाले episode में तब तक के लिए goodbye and thank you very much